हाय गाइस, स्वागत है मेरे चैनल Bhiva Technical में। तो आज की इस वीडियो में unboxing करने जा रहे हैं poco के X2 की। तो इस वीडियो में आपको डिटेल रिव्यू दूंगा इस फ़ोन के बारे में, तो फ़ोन कैसा है, तो इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना। तो अनबॉक्स करें। तो ये रहा बॉक्स, यहाँ पे लिखा है Poco X2 reality flow 20 refresh rate और लेफ्ट साइड में भी वही लिखा है और राइट साइड में भी वही लिखा है। तो पीछे की साइड में हम देखेंगे यहाँ पे कुछ स्पेसिफिकेशन लिखे गए हैं जो आगे मैं वीडियो में आपको बताऊंगा। और ये वेरिएंट है six G B one twenty eight G B matrix purple colour में। और ऊपर की साइड में इस फ़ोन की प्राइस लिखी गई है जो कि है nineteen thousand nine hundred and ninety nine rupees. तो जल्दी से बॉक्स को ओपन कर देते हैं और देखते हैं बॉक्स के अंदर हमें क्या क्या मिलता है। तो बॉक्स को ओपन करने के बाद सबसे पहले ऊपर रखा गया है एक और बॉक्स जिसके अंदर है SIM ejector tool, back cover, एक सॉफ्ट बैक कवर और एक यूज़र गाइड मिल जाती है। तो फ़ोन को निकाल देते हैं बाहर, इसे मैं साइड में रख देता हूँ। और फ़ोन के नीचे की साइड में हमें चार्जर मिल जाता है। ये करीब 27 वोल्ट फास्ट चार्जर है, काफ़ी बड़ा चार्जर है, तो आपके फ़ोन को बहुत जल्दी चार्ज कर देंगे। और हमें एक टाइप सी केबल भी मिल जाती है। अब हम फ़ोन को देखते हैं। इस फ़ोन के रैप को मैं निकाल देता हूँ। है। तो जल्दी से मैं इस फ़ोन को बूटअप कर देता हूँ, फिर आगे वीडियो में बात करेंगे इस फ़ोन के बारे में।
तो बात करते हैं इस फ़ोन की डिज़ाइन की। तो साइड में आपको मेटल बॉडी मिल जाती है और बैक की साइड में आपको हार्ड प्लास्टिक मिल जाती है। ये प्लास्टिक बॉडी है, इस पर भी आपको गोरिल्ला ग्लास की 5 प्रोटेक्शन मिल जाती है और सामने की साइड में भी आपको गोरिल्ला ग्लास 5 की प्रोटेक्शन मिल जाती है। तो ओवरऑल डिज़ाइन और बिल्ड क्वालिटी की बात करें तो डिज़ाइन काफ़ी शानदार है इस फ़ोन का और बिल्ड क्वालिटी भी बहुत अच्छी है। बात करते हैं फिजिकल ओवरव्यू की, तो नीचे के साइड में आपको three point five M M jack मिल जाता है, टाइप सी पोर्ट मिल जाता है और 1270 सुपर लीनियर स्पीकर मिल जाते हैं। और वाकई में इसके स्पीकर्स काफ़ी अच्छे हैं, आगे भी वीडियो में आपको बताऊंगा। तो ऊपर की साइड में हमें ए आर रिमोट कंट्रोल मिल जाता है, अंदर हमें और ड्यूल माइक्रोफोन भी मिल जाता है। और राइट साइड की बात करें तो आपको फिंगरप्रिंट माउंट मिल जाता है, वही पावर अनलॉक बटन है और वही फिंगरप्रिंट सेंसर है। और उसके ऊपर के साइड में volume up and down keys मिल जाती है। और लेफ्ट साइड में हमें सिम ट्रे मिल जाता है। और सिम ट्रे की बात करें तो ये हाइब्रिड सिम ट्रे है, आपको इसके अंदर ड्यूअल वोल्टी फोर जी मिल जाता है, लेकिन आप इसके अंदर एक माइक्रो एस डी कार्ड और एक ही सिम लगा सकते हो या फिर दो सिम लगा सकते हो, माइक्रो एस डी कार्ड नहीं लगा सकते हो, तो आपको ये कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा। बात करते हैं डिस्प्ले की। डिस्प्ले के अंदर 6.7 इंच का डिस्प्ले मिल जाता है आपको full H D plus one twenty hertz refresh rate के साथ, और इसमें एच डी आर भी आपको मिल जाता है। तो डिस्प्ले के मामले में फ़ोन काफ़ी अच्छा है। अगर सुपर एमोलेड होता तो और भी अच्छी बात हो जाती, लेकिन one twenty hertz refresh rate आपको मिल रहा है तो चल जाएगा। और बात करते हैं प्रोसेसर की, तो इसके अंदर आपको क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 730G मिल जाता है वो एट एन एम हाई परफॉर्मेंस के साथ, और विथ लिक्विड कूलिंग भी आपको इसके अंदर मिल जाती है। अगर आप गेम इस पर ज़्यादा देर तक खेलते हो तो लिक्विड कूलिंग की वजह से ये फ़ोन ज़्यादा हीटअप नहीं होगा, हीटिंग का इशू आपको इस फ़ोन में नहीं आएगा।
तो ये काफ़ी अच्छी बात है इस फ़ोन के बारे में कि आपको इसके अंदर लिक्विड कूलिंग भी मिल जाती है। तो बात करते हैं इस बैटरी की, तो बैटरी के अंदर आपको चार हज़ार पाँच सौ एम एच की बैटरी इसके अंदर मिल जाती है और बॉक्स के अंदर आपको ट्वेंटी सेवन वोल्ट का फास्ट चार्जर मिल जाता है, जिसके कारण आप इस फ़ोन को फास्ट चार्ज कर सकते हो। कि बैटरी बैकअप की अगर बात करूँ तो एक दिन का बैटरी बैकअप आपको आराम से ये फ़ोन दे देगा। तो बात करते हैं इस कैमरे की, तो इस फ़ोन का camera वाकई में काफ़ी अच्छा है। तो इसके अंदर आपको 64 megapixel plus 2 megapixel plus 8 megapixel plus 2 megapixel का camera आपको मिल जाता है। तो 64 मेगापिक्सल प्राइमरी camera है और 2 मेगापिक्सल मैक्रो camera है और 8 मेगापिक्सल वाइड एंगल camera है और 2 मेगापिक्सल डेप्थ सेंसिंग के लिए अगर आप पोर्ट्रेट वगैरह फ़ोटो लेते हो तो। इसका 64 मेगापिक्सल camera आता है Sony IMX686, जो कि एक फ्लैगशिप लेवल का सेंसर है। तो लेटेस्ट सेंसर है वो सोनी की तरफ से, तो इसके अंदर आपको मिल जाता है, जिससे कि आपकी पिक्चर क्वालिटी, वीडियो क्वालिटी जो है काफ़ी बढ़िया हो जाती है। बात करें फ्रंट कैमरे की, तो इसके अंदर आपको 20 मेगापिक्सल प्लस 2 मेगापिक्सल का camera मिल जाएगा फ्रंट में। 20 मेगापिक्सल मेन camera और 2 मेगापिक्सल डेप्थ सेंसिंग के लिए अगर आप सामने से पोर्ट्रेट वगैरह फ़ोटोज़ खींचना चाहते हो तो। मैं आपको कैमरे सैंपल दिखाता हूँ, तो देखिए।
तो ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ मैं फ्रंट कैमरे से ten eighty P sixty F P S पे, तो वीडियो क्वालिटी आप देख सकते हो। और ये जो ऑडियो भी कैप्चर हो रहा है वो इंटरनल माइक से ही हो रहा है। तो वीडियो क्वालिटी तो मेरे को बहुत अच्छी लग रही है। अब देखते हैं रियर कैमरे की क्वालिटी कैसी है। तो अभी मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ रियर कैमरे से ten eighty P sixty F P S पे, तो वीडियो क्वालिटी देख सकते हो। और ये भी इंटरनल माइक से भी आप ऑडियो सुन पा रहे हो। जो वीडियो है मैं टू एक्स जूम पे रिकॉर्ड कर रहा हूँ, तो इस पे भी वीडियो क्वालिटी आप देख सकते हो, तो काफ़ी अच्छी है। हम वाइड एंगल पे इस वीडियो को शूट करते हैं, फिर देखते हैं क्वालिटी कैसी आती है। वाइड एंगल लेंस के साथ इस वीडियो को शूट कर रहे हैं और मैं वहीं पे खड़ा हूँ, सिर्फ मैंने वाइड एंगल पे ये लेंस कर दिया है, तो आप देख सकते हो कितना ज़्यादा वाइल्ड है। मैं वहाँ पे अब दूर जाके दिखाता हूँ। तो इस फ़ोन की वीडियो क्वालिटी का वाकई में बहुत ही अच्छी है।
तो ये फ़ोटो खींचा है मैंने वन एक्स पे, तो आप देख सकते हो कि क्लियरिटी कैसी है। और ये फ़ोटो खींचा है मैंने टू एक्स पे जूम करके, तो आप देख सकते हो इसमें भी क्लियरिटी हमें बढ़िया मिल रही है। और ये खींचा है मैंने अल्ट्रा वाइड एंगल में, तो ये भी आप देख सकते हो। और ये जो फ़ोटो खींची है मैंने, ये खींची है सिक्सटी फोर मेगापिक्सल में, डिटेल्स आप देख सकते हो काफ़ी अच्छे हैं। तो और ये जो फ़ोटो खींची है मैंने, ये खींची है पोर्ट्रेट में, तो पोर्ट्रेट मोड पे भी आप देख सकते हो कि एज डिटेक्शन भी इसने कितना प्रॉपर किया है। बात करते हैं फ्रंट कैमरे की सेल्फी की, तो सेल्फी में आप देख सकते हो कि ये पोर्ट्रेट मोड में मैंने फ़ोटो खींची है और इसमें भी एज डिटेक्शन जो है वो बहुत ही अच्छा किया है। कैमरे की बात करें तो इसके अंदर आपको व्लॉग मोड भी मिल जाता है। मैं व्लॉग मोड के सैंपल आपको दिखाता हूँ। अगर।
तो इस फ़ोन के अंदर आपको U F S two point one की स्टोरेज मिल जाती है और इस स्टोरेज को आप एक्सपांड कर सकते हो अप टू 512 जी बी तक। इस फ़ोन की अगर बात करें तो इसके अंदर हमें एंड्रॉयड 10 वर्जन मिल जाता है। लेटेस्ट एंड्रॉयड 10 वर्जन आपको इस फ़ोन के अंदर मिल जाता है और इस फ़ोन के अंदर M I U I eleven version भी आपको इस फ़ोन के अंदर मिल जाता है।
तो अभी हम गेम खेल के देखते हैं, हम अभी pubg गेम खेलते हैं और जैसे कि आप देख पा रहे हो मैं इसे खेल रहा हूँ एच डी ग्राफिक और हाई फ्रेम रेट पे। तो मुझे ज़रा से भी लैग जो है इस गेम में नहीं दिख रहा है। अगर आपको दिख रहा है तो कमेंट करके ज़रूर बताना।
तो बस इतना ही था आज की इस वीडियो में। फ़ोन कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताना। अगर आपके पास ये फ़ोन है तो आपको भी कैसा लगा ये भी कमेंट कर देना। तो बस इतना ही था आज की वीडियो। वीडियो पसंद आए तो लाइक करो, शेयर करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, बेल आइकन को क्लिक करो। मैं मिलता हूँ आपको अगली वीडियो में। जय हिंद।